माननी मुख्यमंत्री जी के नितर्तों में मंद्य प्रदेश में हम इन योजनाओं के अंतरगत निरंतर तीव रगती से आगे बढ़ रहे हैं। प्रधान मंत्री आवास योजना हर घर को आवास देने की इस योजना में मंद्य प्रदेश ने कीर्तिमान रचे हैं। और हर घर में स्वक्ष पेयजल पंचाना मानीय प्रधान मंत्री जी की अपेक्षाओं के अनुरूम हमारे अशच्फी मुक्rd की प्राथ मिखता है। आज इन योईजनाओं में हमारे कीर्तिमान को इस मंच्च सरेखन कित किया जा रहा है। इन योजनाओं के प्रतीकात्मक लाब वितरण के लिए मैं हितकराहियों को आमंत्रित कर रहा हूं शहरी छित्र के कुल 256 M.I.Z. आज हितकराहियों को प्रदान किये जा रहे हैं जबकि क्रामिर छित्र के 1202 भवन आवास आज हितकराहियों को दिये जा रहे हैं इसी प्रकार ज इन यालजीवन मिशन के अंतरगत 3 x 234 कि अ पर्धान मंत्री आवास युजना शेयर के हमार याती थी गण। प्रधान मंत्री आवास योशना ग्रामीन के अंतरगत हितगराही श्री हरेंदर सिंग भगोरिया पुत्र श्री कप्तान सिंग ग्राम पंचायद जखारा जनपत पंचायद मुरार चाबी के माध्यम से यह भबन उन्हें सौंपा जा रहा है आवास उन् अंतरगत जल जीवन मिशन में श्रीमती कामना किरार, श्रीमती रूबी किरार, श्रीमती सशी, सीतला माता, श्यामस व सहाईता, समूंग्राम, मौश, रिछेरा, विकास, खंड वितरबार, नल जल योजना के संचालन एवं संधारन हे तू फील्ड टेस्टिंग किट इन्ह 143 ग्रामों की 4,289 करोड जल प्रदान योजनाओं का लोकारपन एवं सिलान न्यास, बहुत बहुत धन्यवाद माननी है, अब हम उस एतिहासिक छंड के साक्षी बनेंगे, जो छंड इस अंचल के विकास को एक क्रांतिक उर्जा परदान करेगा, अपनी संभावनाओं को साकार होते देखना, कितना सुख़द और हिर्दा इस परसी होता है, हमें महसूस करेंगे, अनुरोध एयर टर्मिनल की शिला पर्टिका के अनावरन के लिए, नया टर्मिनल 20,000 वर्ग मीटर के छित्र में विकसित, यह नया एयर टर्मिनल और इस एयर टर्मिनल के बाद इस पूरी परियोजना को हमरे खांकित कर रहे हैं एक फिल्म के माद्यम से, फिल्म के प्रसारण हेतु अनुरोध है, गुआलिया, एक ऐसा शहर जो अपने में कई युगों की तस्वीरें, प्रगती की कई पहलों, और संस्कृति वो परमपराओं की कई गाथाएं समाए हुए हैं, जो मद्य भारत की राजधानी के रूप मिस्थापित था, जहां तान से इनके स्वर आज भी राग बन कर गूंचते हैं, जहां के मुती महल में उस समय के विधान सभा की महत्वपूर्ण बैठकें वो रोनकें, इतिहास के पन्नों में अंकित हैं, जहां सिंध्या राजवन्ष ने संस्कृती, उद्ध्योग, शिक्षाव, स्वास्थ सेवाओं के विस्तार वक्षित्रिय प्रगती को केंद्र में रख कर काई किया, वो ग्वालियर आज बीते कल के सौंदरे को समेटे, आधोनिक्तायवं उन्नती की ओर अग्रसर है, आज जब माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के यशस्वी नेत्रितों में पांच प्रणों को साथ लिए, भारत एक विक्सित राष्ट्र बनने के बड़े संकल्प की ओर पूरे जोश से अपने कदम बढ़ा रहा है, ग्वालियर भी उस विकास यात्रा का हिस् पूरी तरह तयार हो रहा है, स्मार्ट सिटी मिशन के अंतरगत शहर का समगर विकास किया जा रहा है, और इसी दिशा में ग्वालियर एरपोर्ट का राजमाता विजयराज सिंधिया टर्मिनल भी एक नया रूप लेकर आगे पढ़ रहा है, भारतिय विमान पत्तन प्राध अधिक रनद्वारा ग्वालियर एरपोर्ट में स्थानीय कला से परिपूर्ण एक विश्वस्तरिये सिविल इंकलेव के विस्तार का कार्य किया जा रहा है, चार सो पचास करोड से अधिक की लागत से होने वाले इस विस्तार में नए टर्मिनल भावन का निर्बान वर्तम करकिया जा रहा है, वो प्राधिक रनद्वारा 142 एकड़ भूमी का अधिक रहन कर आने वाले कई दशकों की क्षमता को ध्यान में रखते हुए प्रावधान किया गया है, नया एरपोर्ट टर्मिनल भावन वर्तमान के 200 यात्रियों की तुलना में एक साथ एक बार में 1400 य प्रसेंजर बोर्डिंग ब्रिजस भी बनेंगे, और इस हवाई अड़े से प्रती घंटा दस विमानों का संचालन हो जकेगा, एरपोर्ट के नए टर्मिनल भावन को मध्य प्रदेश की सम्रिद्ध सांस्कृतिक विरासत, लोककला और प्रख्यात विभूतियों के चित्र जिससे पर्याटन को तो बढ़ावा मिलेगा ही, शिक्षा के प्रमुख केंद्र के रूप में उभर रहे ग्वालियर के विकास में तेजी आएगी, तथा रोजगार एवं और योगिक प्रगती को भी प्रोचसाहन मिलेगा। तोड़ने के स्वपन को साकार करते हुए, ग्वालियर भी आसपास के अन्य शहरों से जुड़ जाएगा। जिससे क्षित्र के आमनागरिक का ग्वालियर तक आवगमन सुगम हो सकेगा। सितंबर 2023 तक इस पर योजना को पूरा करने का लक्ष रखा गया है। नए भारत की समगर विकास यात्रा में सशक्त भूमी का निभार है। माननिय ग्रह मंत्री अमित शाह जी के करकमलों द्वारा नए टर्मिनल का शलानियास, मंद्द प्रदेश के मुख्य मंत्री श्री शिवराज सिंग चौहान, केंद्रिय क्रिशी एवं किसान का ल्यान मंत्री श्री नरेंद्र सिंग तोमर, केंद्रिय नागर विमानन वैस प आत्मंत्री श्री जोतिरादित्य सिंध्या तथा अन्य गणमान्य अतित्यों की उपस्थिती में किया जा रहा है आईए ग्वालियर के नए एरपोर्ट टर्मिनल से होने वाले ग्वालियर के चहु मुख्य विकास का स्वागत करें आई जल जीवन मिशन के अंतरगत इफिन योजनाओं का लोकार पड़ और सिला न्यास मैं अनुरोद कर नहां हूं मानने मुख्यतिति महोदै से लोकार पड़ और सिला न्यास के लिए मड़ी खेडा समुहु जलपरदाय योजना शिवपुरी से बसई समुहु जलपरदाय योजना शिवपुरी तदिया के संयूग तोजना महुवर समुहु जलपरदाय योजना राजगाट समुहु जलपरदाय योजना, साड़ा समुहु जलपरदाय योजना, नरहेला समुहु जलपरदाय योजना और पसई समुहु जलपरदाय योजना इस प्रकार से इन योजनाओं का लोकारपन और सुलान्यास माननी है मुख्यातिती महोदय के माध्यम से हम सब के लिए सौभा के किछण हैं एक गौालियर भूमी के लिए एक एतिहासिक संयोग है गौरव से इस्पंदित कर रहने वाला यह अवसर है कि समक्र राष्टर का एक विराट व्यक्तित्व हमारे बीच है जिसके विक्तित्व की आभा से संपूर देश में राष्टरबाद की अलख प्रज्वलित है जिसके होने से हमारा घर सुरक्षित है हमारी सीमाए सुरक्षित है राष्टर का मान और प्रतिष्ठा सुरक्षित है एकता और अखंडता अच्छुन है राश्टर के दीरखकालीन और जटिल विश्यों को जिन्होंने अपने अदम में साहस एवं रणनीती से निदान दिया है जिनकी कारेप्रणाली से हमारे दुश्मन आतंकित हैं और हमारे दोस्त आशानवित हैं ऐसे भारत भूमी के लाडले सपूत और यशश्वी जनलनायक को हम उद्बोधन के लिए बड़े ही सम्मान और आग्रह के साथ आमंत्रित करते हैं हमारे देश के केंद्रिय ग्रह एवं सहकारिता मंत्री मारानिय श्री अमित्शाह जी तालियों की असीम गलगलाहट से हम उन्हें आमंत्रित कर रहे हैं मेरे साथ बोलिए बारत मता की बही ऐसी आवाद नहीं चलेगी मोदी जी तक आवाद जानी चाहिए पूरा मंत्र और सामने बैठे हुए सभी लोग दूर दूर तक दोनों हाथ उठाईए दोनों हाथ उठाईए अपनी मुठी भीच कर प्रचंद वाद से बोलिए भारात मता की बारत मता की मंचुपर उपस्तित मध्यपदेश के यसस्वी मुख्यमंत्री स्रीमान सिवरा सिंग चौवान जी मेरे मित्र और इसी क्षेत्र के दिगद नेता स्रीमान नरेंद्र सिंग तोमर जी जिनके निमंत्रन पर मैं आज यहां आया हूँ ऐसे श्रीमान जोतिर्याद्वित्य सिंध्या जी मध्यपदेश के गुरू मंत्री डॉक्टर नरोतम मिश्रा जी तूलसी सिलावट जी यसोधाराजय सिंध्या जी हमारे प्रदेश अध्यक्स महोदय जो सांसत भी है कजुराओ के श्री गोविन राध्पुत जी श्री प्रद्युमन सिंग जी श्री अर्विन सिंग बदोर्या जी श्री महेंद्र सिंग सिसोध्या जी श्री बारत सिंग कुस्वा जी बिजेंद्र सिंग यादव जी श्री सूरेश धाकर जी हमारे श्री केपी यादव जी श्री मती संध् जी हमारे ग्वालियर के सांसद महोदय और आज इस विराट सभा के अंदर आये हुए ग्वालियर चंबल संभाग के सभी बाईयों बेहनों और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रों को मेरा नमस्कार प्रणाव मित्रों अभी अभी सिवराज जी ने कोई बड़ा यज्य कराया लगता है हरोज मध्यप्रदेश सुर्खियों में है कुछ दिन पहले प्रदान मंत्री जी स्वयम आये थे और श्री महाकाले स्वर के वहां महाकाल कौरीडोर का रलोकार पण करकर गए बगवान महाकाल सदियों से समग्रदेश के लिए आस्था का केंद्र रहे यह उचेनी नगरी गुप्ट सामराज्य के समय से भारत की कला का संस्कूर्दी का केंद्र रही यही से बीर विक्रम की बातों को आज भी बच्चा बच्चा जानता है वो उचेन में अद्बूत नजारा में अती सोयोक्ति नहीं करता मेरे जीवन में मैंने ऐसा भव्य नजारा नहीं देखा जब महाकाल लोग का भुलोकार पढ़ हुआ तुधान मंत्री जी ने देश की 130 करोर की जनता की और से बड़ी स्रज्जा के साथ महाकाल का पुजन अर्चन भी किया और आज जब भी मैं वोक्षन को याद करता हूँ तब याद आता है कॉंग्रेशियों ने इतने साल राज किया ना केदारनाथ का उद्धार किया ना बद्री धाम का ना उज्जेन का ना कासी विसोनाथ का उन्होंने भारत की सांस्कूर्तिक विरासत को खस्ता हाल में डाला था पुजान मंत्री जी ने तुरुष्ट्री करण की रादिती का त्याग करकर धडल्ले से हमारे सभी मान बिंदूओं का सन्मान किया और उनको सद्यों सद्यों तक स्रद्धा से लोग देखने आये इस प्रकार के बातावर्ण की निर्मितिक मित्रु आज मैं यहां पर ग्वालियर में आया हूँ मैं ग्वालियर में आये हूँ तब सबसे पहले महाजी सिंध्या की विर्टा को प्रणाम करकर नमस्कार करना चाहता। सिवाजी महाराज ने जो स्वदेश का स्वराज का मंत्र जगाया था पूरे उत्तर भारत में अनेक यातनाए और कश्ट बेट कर जहल कर महाजी सिंध्या ने उसको आगे बढ़ाने का काम किया था। मैं भारतिय जन्ता पार्टी का कारेकरता बड़े वच्पन से हूँ। यही भूमी की दो विभूदी स्रिमंत विज्या राजे सिंध्या जी, राजमाता जी और हमारे कुसा भाव जी भारतिय जन्ता पार्टी का छोटे से छोटा कारेकरता भी स्रिमंत विज्या राजे जी को और कुसा भाव जी को कभी भूल नहीं सकता अंगिनत उकार ये दोनों महान विभूतियों का भारतिय जनता पार्टी और भारतिय जनता पार्टी की पिडियों की कार्यकरता उपर पड़े अटल जी ने भी इसी भूमी को अपनी कर्म भूमी बनाया और अटल जी ने समग्र संदेश के अंदर पहली बार भारतिय जंता पार्टी के प्रधान मंत्री बनकर आज एक संदेश दिया था कि भाजपा की सरकार कैसी हो सकती है हलांकि संयूक्त सरकारती फिर भी एक बड़ा संदेश उन्होंने देने का काम किया था मित्रो आज में यहां आया हूँ एक आधुनिक से आधुनिक राजमता विज्या राजे सिंद्या एरपोर्ट का भुमी पुजन आज हम सब ने मिल कर किया है मैं सिंद्या जी को बढ़ाई देना चाहता हूँ क्यूंकि जिस सिद्दत से साथ बारी किसे इन्होंने एरपोर्ट का प्लानिंग किया है मुझे लगता है देश के सबसे अच्छे हवाई अड़ों में यह हमारा गवालियर का एरपोर्ट होगा इसके साथ साथ यहाँ पर कई लोगों को ग्रामीन और सहरी प्रदानमंत्री आवास का लोकारपन किया गया उनको घर की जाबी दिया मित्रों हम सब समझते हैं एक गरीब घर की व्यक्ति के लिए अपना घर एक स्वपन होता है और प्रदानमंत्री जी ने चाहे सहर हो चाहे गाउं हो हर गरीब को गर मिले यह लक्स भारतिय जनता पार्टी की सरकारों के सामने दिखा है बीच में यहां थोड़ा समय कमलनाची की सरकार आई आई थी न भई जरा जोड से बोलो आई थी न अनुभव कर लिया न हो गया न सारी योदनाए बन कर दिदि प्रधान मंत्री आवाश योदना के लिए ना सेहरी के लिए ना ग्रामिन के लिए चाराना भी नहीं दिया सारी योजना बंद करकर रख दी फिर से सिवराज जी मुख्य मंत्री बने और आज योजना अपनी पट्री पर चड़ गई मैंने आते ही सिवराज जी को कहा सिवराज जी उन्होंने जो किया वो किया ये सारी योदनाए थोड़ी पिछे पड़ गई है क्या करोगे उन्होंने कहा मोदी जी ने कहा है दुरत गती से करना है तेज गती से करना है और जो नुकसान हुआ है वो भरपाई करकर 24 के पहले लक्स पुरा कर देना है इसी तरह यहां से चंबल की नदी जा रही है भाई एकवालियर चंबल संभाग से ही लाखो करोडो गैलन पानी यहां से जमना जी में जमना से गंगा जी में ने गंगा जी से बंगाल तक जाता है मगर यहां हर घर में पानी नहीं पहुता है प्रदान मंत्री जी ने एक योतना बनाई हर घर नल से जल गरीब से गरीब व्यक्ति के घर में नल से जल पहुचाने का कारेक्रम किया उसको भी कमलनाजी ने बंद कर दिया था थोड़ा लेट हो गया मगर सीवराजिन ने उसको चालू किया और लगबग लगबग बयाली सो करोड के काम अकेले क्वालियर चंबल संबाग में आज सुरू मित्रो जो एरपोर्ट बना है 25,000 वर्ग मीटर का बिल्ट अप एरिया एक लाग साथ हजार पैसेंजर से ग्यारा लाग पैसेंजर का क्षमता का विस्तार 2.5 गिगावर्ट सोलर पावर के साथ ग्रीन एनर्जी से संचालिट एरपोर्ट और एक साथ 1400 से ज्यादा यात्री को चडाने की और उतारने की भ्यवस्ता यहाँ पर बने इसके साथ साथ यहां कार्गो टर्मिनल भी बना है जो ग्वालियर चंबल संभाग के सभी MSME का लगू उद्योजोगा का माल उनका उद्पाद पूरे विश्व के अंदर भेजने के काम आएगा जिससे इस सेत्र में रोजगारी भी बढ़ेगी और इस सेत्र के अंदर बहुत तेजी से विकास होगा मित्रो मोधी जी के नेत्रुदो में इंफ्रास्ट्रक्चर का बहुत बड़ा विकास होगा सोनिया मनमोन के समय में 12 किलो मिटर नेशनल हाईवे बनते थे अब 37 किलो मिटर बनते पहले एक साल में 375 किलो मिटर रेल डाली जाती थी आज 375 से बढ़कर 1458 किलो मिटर और कुरूसी नरेंद्र सिंग जी बैठे हैं कुरूसी का बजेट जो पहले 27,000 करोड था ताली बजाना जोर से 27,000 करोड से बढ़ा कर एक लाग 24,000 करोड रुप्या कुरूसी का बजेट भारतिय जनता पार्टी की सरकार मोदी जी के नेत्रुतों में चउम की विकास की और आगे बढ़ रही बाता हो भाई हो बेहनों सिर्फ विकास नहीं देश की कई ऐसी समस्याए जो वर्सों से जिसका समादान नहीं होता था आप मुझे बताईए आप सभी चाहते थे या नहीं चाहते थे कि अयोध्या में भव्य राम मंदीर का निर्मान हो जरा जोर से बुलिये चाहते थे या नहीं चाहते थे एक कॉंग्रेस की सरकारों ने कभी नहीं किया हमें टाने लगाते थे मंदीर वहीं बनाएंगे तीथी नहीं बनाएंगे बताएंगे मोधी जी ने आपने प्रदान मंत्री बनाया दूसरे टम्मे और तुरंत ही एक भी बुंद रक्त बहाए बगर भव्य राम मंदीर का सिला न्यास करने का काम किया है दुप्रो और अपने जीवन काल में ही अपने जीवन काल में ही हम एक भव्य आकास को छूने वाला राम मंदीर अयोध्या की वोही बुमी पर देख पाएंगे ए संभव मोधी जी के कारण हुआ है शिवराज जी ने कहा कि धारा 370 हट नहीं सकती जी मोधी जी का ही द्रड संकल्प और मनोबल है कि 5 अगस 2019 को धारा 370 से हमारे संभिदान से उखाड कर फैक आर वो कस्मीर भारत माता का मुगुट बनी बनकर हमारे साम राजपत कर्दव्यपत में परिवर्दी धुआ कई सारे एसे काम जो कभी नहीं हो सकते थे मोधी जी ने किये हैं मित्रो सिविल एवियेशन छेत्र में भी उडान को लाए और आज टू टायर और थ्री टायर के हवाई संपर के कारण वहां से एक करोड यात्री हवाई यात्रा कर रहे है ये नरेंद्र भाई ने बताया चंबल वालियर वालो आप सभी का तिन तिन टिका लग गया है या नहीं लग गया है वह जरा बताओ लग गया है या नहीं लग गया है एक पैसा भी देना पड़ा है इतने बड़े देश में दो सो चौबीस करोड टीके लगाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने टेकनिक के आधार पर किया, टेकनोलोजी के आधार पर किया और टीका लगाते ही दस सेकंड में मोदी जी की मुस्कुराती हुई फोटो वाली रिसिट भी आजाती थी आजाती थी न भई, इतना ही नहीं, लगबग लगबग ढाई साल तक देश के हर गरीब को मुक्त रासन देने का काम भी नरेंद्र मोदी सरकार ने किया हर गरीब के घर में बिजली, हर गरीब को घर, हर गरीब के घर में स्वाचा लए, पांच लाग तक का स्वास्त का कार और हर गरीब को मुक्त रासन नरेंद्र भाई ने 80 करोड घरीबों को पहली बार अनुभव कराया है कि आजादी के बाद इनके लिए भी कोई सोचने वाला है मित्रों मुझे लंबी बात नहीं करने, मैं इतनी ही बात करने आया हूं मध्यप्रदेश ने एक बार कॉंग्रेस का अनुभव कर लिया है कर लिया या नहीं कर लिया भई अरे जोड से बोलो किया या नहीं किया कैसा रहा कैसा रहा अब फीर से चुनाव आने वाले हैं आने वाले है ना गलती मत करना मोदी जी पर भरोसा रख कर कमल के निसान पर बटन दबा कर भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार मित्रो आज वालियर सहर के लिए ये बहुत बड़ी सौगात नरियंद्र मोदी जी ने भेजी है जोतिरा दित्य इसी विभाग के मंत्री है वालियर के ही है स्वाभाविक रूप से नैनीहाल में अगर मा परोस ने बेटे तो बेटे को खाने में कोई तकलिप पड़ेगी क्या पड़ सकती है बहुत अच्छा एरपोर्ट बनाने का उपक्रम जोतिरा दित्य जी ने यहाँ पर जमिन पर उतारा है मैं जोतिरा दित्य जी को और मोदी जी को पूरे संभाग की जन्ता की और से बहुत बहुत धन्यवाद और सादुवाद देना चाहता हूँ और आप सभी को यह कहना चाहता हूँ मध्यप्रदेश का विकास नरेंद्र मोदी जी और सिवराज सिंग जी सरकार का लक्स है भारतिय जन्ता पार्टी हमेशा विकास के रास्ते पर आगे बढ़ेगी देश को सुरक्सित करेगी और भारत माता के घौरव घान को पूरे विश्व के अंदर सन्मान के साथ पहुँचाने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार करेगी फिर से एक बार सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करकर मेरी बात को समाप्त करता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की बारत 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 मा कि पुन्य भूमी आपके परतिकर तक है और चारिक आपार प्रश्चन के लिए अनुरोद कर रहा हूं में सच्छिव नागर विमानन शीला जी बंसर जी कि आज का दिन